नमस्कार, मैं सारिका श्रीवास्तव, स्वागत है आपका I N N twenty four में। बढ़ते हैं महाराष्ट्र की खबरों की ओर। अकोला के एमआईडीसी पुलिस स्टेशन की हद में आने वाले बाबुल गांव में दिल दहला देने वाली घटना उजागर हुई है। पुलिसिया सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार सोमवार की लगभग दोपहर के समय 26 वर्षीय प्रियंका उमेश बोबड़े ने अपनी ही 13 महीने की मासूम बच्ची की गला दबाकर हत्या कर दी और इसके बाद अपने हाथ की नस काटकर और फिर दुपट्टे से फांसी लगाकर आत्महत्या करने का प्रयास किया। जैसे ही मामले की खबर परिवार के अन्य सदस्यों को दिखी, प्रियंका को अकोला जिला सरकारी अस्पताल लेकर जाया गया, जहां आईसीयू में प्रियंका का उपचार चल रहा है। प्रियंका की प्रकृति गंभीर बताई जा रही है। प्रियंका के पति की शिकायत पर पुलिस ने प्रियंका के विरुद्ध हत्या का मामला दर्ज कर आगे की जांच शुरू कर दी है। अभी तक इस पूरी घटना के कारणों का पता नहीं चल पाया है। क्या आखिर यह हत्या क्यों की गई?